नमस्कार, navoday Vidhayalay Samiti की जो वैकेंसी है उसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और जो भी छात्र छात्राएं इसमें फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उन सभी के लिए अग्रिम बधाइयाँ। और आपको बता दूं कि मैंने इस पर वीडियो दो दिन पहले बनाना चाहा लेकिन बना नहीं पाया क्योंकि मैं बाहर था और व्हाट्सएप पर बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स थे कि सर क्या इसमें एजुकेशन क्या लगेगी, मतलब योग्यता क्या रहेगी, इसके बाद नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, पेपर ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, इसमें इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, इस तरह तरह की बातें थी, सैलरी क्या रहेगी, पदों की संख्या क्या रहेगी, इस सारी तमाम चीज़ें इसमें थी। तो दोस्तों हम इस वीडियो में चर्चा इसी सारी बातों के बारे में करेंगे और आपको ये वीडियो देखने के बाद शायद कोई वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी यदि आपने पूरी बातें ध्यान से समझ ली तो। ठीक है, मैं बिल्कुल शॉर्ट में समझाऊंगा, आप इनके स्क्रीनशॉट जरूर लेते जाइएगा। देखो जिस चीज़ का मैं कहूँ इनके सभी के स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब इसको मैं एक एक करके पढ़ूंगा ये नंबर वाइज तो उचित नहीं है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मैं बता देता हूँ ये एक्चुअल में जो गारो, गुजराती, ये सभी आपके पंजाबी, उड़िया, ये सभी भाषाएं हैं। इन भाषाओं के तहत ये जो पद हैं unreserved, E W S, O B C, S C, S T, इन सभी के लिए पद बताए गए हैं कि इस भाषा में इनके लिए इतने पदों की संख्या है। यदि आप इससे संबंधित या इससे रिलेटेड आप कहीं आते हैं तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बात हम बात करें आगे, सबसे पहले बातें कर लेते हैं कि दोस्तों इसमें जो वैकेंसी है वो किस किस के लिए है। वैकेंसी एक तो इसमें प्रिंसिपल के लिए है, एक इसमें पीजीटी के लिए है, एक इसमें TGT के लिए है। तीन बात हो गई ये। चौथी बात ये होती है मिसलेंस teacher है। मिसलेंस teacher में आपके लिए जैसे म्यूजिशियन है, कंप्यूटर के teacher हैं, इसके अलावा आपके जो पीटी वाले हैं जिसको हम योगा वाले टीचर्स बोलते हैं, वो बहुत सारे मिशलेंस में आते हैं और उन सभी के लिए भी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करने के लिए कहा गया है। आप यदि इस क्राइटेरिया में आते हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं। दूसरी बात यदि हम करें कि प्रिंसिपल के लिए आपको योग्यता की क्या ज़रूरत है, तो प्रिंसिपल के लिए और पीजीटी के लिए और TGT के लिए है ना, ये अपन तीनों की बात करते हैं। प्रिंसिपल के लिए आपको मास्टर डिग्री होना चाहिए, पीजीटी के लिए मास्टर डिग्री होना चाहिए, TGT के लिए ग्रेजुएशन चलेगा। ठीक है, पीजीटी में और प्रिंसिपल में आपको क्या चाहिए, इसमें आपको बीएड या फिर एमएड, इसमें आपको बीएड, इसमें आपको बीएड, बीएड आपको तीनों में चाहिए। ठीक है, इसके बाद प्रिंसिपल में आपको एक्सपीरियंस चाहिए, पीजीटी में आपने जिस सब्जेक्ट में पढ़ाई की उस सब्जेक्ट की मास्टर डिग्री होना चाहिए, मैथ से है, फिजिक्स से है, केमिस्ट्री से, बायो से, जिससे भी है उससे आपको मास्टर डिग्री की चाहिए।
TGT में आपको तीन साल का ग्रेजुएशन चाहिए, साथ में बीएड चाहिए। इसमें एक्सपीरियंस वालों को भी काफ़ी महत्व दिया जाएगा, इसलिए ध्यान रखना। आपको सीटेट भी जरूरी है, आप ऐसा ना सोचें सीटेट जरूरी नहीं है। यदि आप पीजीटी में फॉर्म भर रहे हैं तो आपको सेकंड पेपर सीटेट का क्वालिफाइड होना जरूरी है, इस बात को याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे इसमें नेगेटिव मार्किंग की, कि यार नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। तो मैं आपको बता दूं जो नेगेटिव मार्किंग होगी वो वन बाय फोर्थ की होगी, यानी एक बटा चार जिसे हम बोलते हैं वन फोर्थ, उसकी नेगेटिव मार्किंग होगी। पेपर की बात करें, पेपर ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा? पेपर आपका ऑनलाइन होगा। ऑनलाइन के साथ साथ आपका इंटरव्यू भी होगा, इस बात का याद रखिएगा। पेपर ऑनलाइन होगा और साथ में आपका इंटरव्यू भी होगा। इसमें इन लोगों ने एक बात जरूर कही है कि आपको हिंदी प्लस इंग्लिश इन दोनों में मास्टरी होना चाहिए, मतलब आपको पढ़ाते भी आना चाहिए और बात करते भी आना चाहिए। यदि आप किसी एक लैंग्वेज में जानते हैं, एक लैंग्वेज के अच्छे जानकार हैं, तो वो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, लेकिन आपको इंग्लिश हिंदी दोनों कंपलसरी है इसमें, और दोनों में आपको समझना चाहिए, बात करना चाहिए और पढ़ाते आपको आना चाहिए, ठीक है। अब यदि हम बात करें कुछ वैकेंसी पदों की बात करें तो प्रिंसिपल ग्रुप में आपको ए ग्रुप लगेगा और उसमें आप देख रहे हैं सब्जेक्ट, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। अब मैं सारा इसको पढ़ूंगा नहीं क्योंकि biology, chemistry, commerce, economics, English, geography, Hindi, history, maths, physics और कंप्यूटर साइंस ये आपके सब्जेक्ट हैं। इन सब्जेक्ट के अंतर्गत इतनी वैकेंसी है जो प्रिंसिपल के लिए बात कही जा रही है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। अब हम बात करते हैं आगे, आगे आपको बात करते हैं TGT की। TGT की बात करें तो English, Hindi, maths, science, social science TGT में ये है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और ये आपको पदों की संख्या दी गई है, ठीक है। ये आपको <coughs> आप देखिएगा। अब आपको मैं एक महत्वपूर्ण जानकारी इसमें बता दूं, वो ये है मिसलेंस teacher की। बहुत सारे लोगों को रहेगा कि यार मिसलेंस teacher का तो आपने बताया नहीं है ना। ये देखो मिसलेंस teacher का आप स्क्रीनशॉट ले लेना। इसमें आपको music, art, PET, PET male, female और लाइब्रेरियन, ये भर्ती जो है आपकी किस में आ गई है, मिसलेंस teacher में आ गई है, इसलिए आप इसको जरूर देख लें। और आप जैसे लाइब्रेरियन बनना चाहते हैं, पीटी मेल में, फीमेल में, आर्ट में, म्यूजिक में, जो भी है, आप इसको फॉर्म भर सकते हैं, कोई बुराई नहीं। यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो बहुत अच्छी बात है। मैं शॉर्ट नोटिफिकेशन ऐसे बताना चाहता हूं कि आपको कहीं से कहीं तक दिक्कत ना हो, बिल्कुल सिंपल तरीके से बताना चाहता है ना। अब देखो पीजीटी की भी बात कर लें अपन, ये पीजीटी की, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। Biology, chemistry, commerce, economics, English और ज्योग्राफी, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है।
प्रिंसिपल की बात करें अब हम सैलरी की, सैलरी तो भैया यहाँ पर ऐसी बिल्कुल पेल के दे दी गई सैलरी है ना, पे स्केल, पे स्केल इसमें किसके लिए पे स्केल दी गई है, ग्रेजुएट teacher थर्ड के लिए, ठीक है। देखो चवालीस हजार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हजार तक मिलेगी आपको सैलरी। इसके बाद हम बात करें इसकी सैंतालीस हजार छः सौ से एक लाख इक्यावन हजार तक मिलेगी पीजीटी में। ये आप देख रहे हैं, इसको ध्यान से देखते जाइए। और स्कूल में प्रिंसिपल की यदि बात करूं तो प्रिंसिपल की तो दोस्त जो सैलरी है ना बिल्कुल भरफल्ले है। प्रिंसिपल की सैलरी यहाँ पे दी गई है। सैलरी भी जानना जरूरी है, आदमी क्या सैलरी देख के भी कई बार फॉर्म भरते हैं। ये देख लो प्रिंसिपल की सैलरी, प्रिंसिपल की सैलरी अठहत्तर हज़ार आठ सौ से लेके दो लाख नौ हज़ार दो सौ। समझ गए बात को? अब आप देख लो इसमें एक्सपीरियंस लगेगा बॉस, लेकिन और आपके लिए कौन सी जानकारी जरूरी है वो मैं आपको बता देता हूँ। हाँ, इसमें एज की ज़रूर एक बार बात कर लेते हैं। एज को रिगार्डिंग भी बहुत सारे लोगों में दिक्कत है। एज सबसे पहले बात करें प्रिंसिपल, पीजीटी और टीजीटी, ठीक है। प्रिंसिपल के लिए जो एज है वो मैं बता दूं आपको, प्रिंसिपल के लिए जो टोटल <coughs> एज लगेगी वो लगेगी प्रिंसिपल के लिए पचास, पीजीटी के लिए चालीस और आपका टीजीटी के लिए पैंतीस, ठीक है। पैंतीस साल के हैं, चालीस साल के हैं और पचास साल के, तो आप इसमें फॉर्म आराम से भर सकते हैं। पचास साल तक चाहिए, चालीस साल और पैंतीस साल, तो आप आराम से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं TGT, PGT और प्रिंसिपल के लिए। मिसलेंस में भी वही सेम रहेगा, कोई ऐसा इशू नहीं। अब आपके लिए और क्या चाहिए, ये देखो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, एक कहाँ कहाँ पर है, है ना, कौन कौन से स्टेट में है, ये तो स्टेट दिए गए हैं, इसकी आपको कोई दिक्कत नहीं है, तो आप जिस स्टेट से होंगे उस स्टेट से आपको फॉर्म भरना है, बाकी यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा। इसमें examination for the post of principal, जो आपकी प्रिंसिपल के लिए है, ये जरा देख लो आपका क्या क्या रहेगा एग्जाम पैटर्न में, प्रिंसिपल में क्या क्या आएगा। सबसे पहले देखो पार्ट फर्स्ट होगा जिसमें रीजनिंग और न्यूमेरिक एबिलिटी होगी, दस नंबर के होंगे, दस क्वेश्चंस होंगे। जनरल अवेयरनेस पार्ट सेकंड में होगी, बीस क्वेश्चंस होंगे, बीस नंबर के होंगे। पार्ट थर्ड में आपका लैंग्वेज होगा, जो आपने लैंग्वेज चूज की होगी उसमें बीस नंबर के क्वेश्चंस होंगे, बीस क्वेश्चन होंगे। फोर्थ में आपका अकेडमिक पूछा जाएगा, इसके बाद पचास प्रश्न होंगे, पचास नंबर के होंगे। पार्ट फिफ्थ में आपका एडमिनिस्ट्रेशन होगा जिसमें पचास क्वेश्चन होंगे, पचास नंबर के होंगे। प्रिंसिपल का जो पेपर होगा वो दोस्तों टोटल आपका एक सौ पचास नंबर का होगा और इसमें वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं पीजीटी की। पीजीटी की यदि बात करें तो पीजीटी में भी महत्वपूर्ण बात है और आपको सबको समझना जरूरी है, क्योंकि पीजीटी में जनरल अवेयरनेस भी आएगा, रीजनिंग आएगा और आपका नॉलेज आएगा, इसके बाद आपका टीचिंग एप्टीट्यूड भी आएगा। और ये जो आपका आएगा दस बीस दस दस, यानी टोटल यहाँ पर आपको मान लो आपका पचास नंबर का आएगा। इसके बाद आपका पार्ट जो फोर्थ रहेगा उसमें आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग रहेगा, आपका टोटल 130 नंबर का हो जाएगा। 20 नंबर का जो रहेगा लैंग्वेज कंपल्सरी कंप्लीट रहेगा, जो आपकी लैंग्वेज रहेगी उसमें 20 नंबर के क्वेश्चंस रहेंगे। टोटल आपको 150 नंबर का यहाँ पर पेपर इसका पूछा जाएगा और वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी। अब यदि हम बात करें पीजीटी के लिए, तो ये तो पीजीटी के लिए क्लियर कर लिया अपन ने बात, कोई दिक्कत नहीं है। फॉर्म की जो इंपॉर्टेंट डेट है वो आप यहाँ पर देखिएगा, फॉर्म आपके कब से भरे जा रहे हैं, यानी कल से 2 जुलाई से आपके फॉर्म भरे जा रहे हैं और 22 यानी 22 जुलाई को एंड है। आप फीस डिपॉजिट सेकंड जुलाई से ही कर सकते हैं, 22 जुलाई लास्ट रहेगी, है ना। और सीबीटी टेस्ट इसमें जो भी रहेगा वो आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया जाएगा, इंटरव्यू आपका रहेगा। और भी यदि आपके नेगेटिव मार्किंग देखो यहाँ पर लिखा है वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग, ये लिखा है वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग रहेगा, ठीक है। अब आपके मन में इससे रिलेटेड कोई प्रश्न है, कोई सवाल है तो मुझे बताइएगा, क्योंकि इस नोटिफिकेशंस को इतने कम समय में बताना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैंने ऊपर ऊपर की चीज़ें जो ज़रूरत की चीज़ें थी वो आपको बता दी। और अभी भी आपके मन में डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके प्रश्नों के जवाब दूं, जिससे आपको आसानी हो सके चीज़ों को समझने में और फॉर्म भरने में, ठीक है। नमस्कार, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अच्छे से रहिएगा और गॉड ब्लेस you. और आपके लिए अग्रिम बधाइयाँ। इन सभी के स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा और आप इसको चाहते हैं इस नोटिफिकेशंस को तो मुझे व्हाट्सअप पर हाई लिख के भेजिएगा, मैं आपको बता देता हूँ nine triple one seven double five zero three nine, इस नंबर पे हाई लिख के भेजिएगा व्हाट्सअप पर, मैं आपको यहाँ पर इस नोटिफिकेशन को शेयर कर दूँगा।